एपी में दोस्तों आपको डी का मान दे रखा है, एस नाइन का मान दे रखा है, ए और ए नाइन ज्ञात करना है। आपका question नंबर थ्री का part five exercise five point three class ten N C E R T maths बिल्कुल आसान तरीके से समझेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपका डी क्या होता है दोस्तों, सार्वंतर होता है। एस नाइन का मतलब क्या है, नौ पदों का योग। इसको ऐसे समझिए, n पदों के योग को हम किससे लिखते हैं, एस एन से। एस एन का आपका यह फॉर्मूला होता है n by two two a plus n minus one d. तो जब नौ पदों के योग को लिखना है तो हम किससे लिखेंगे, एस नाइन से लिखेंगे। ए यहाँ पर प्रथम पद है। देखो एनवें पद को हम किससे लिखते हैं, ए एन से लिखते हैं। तो नौवें पद को किससे लिखेंगे, ए नाइन से लिखेंगे। ये इसकी question की लैंग्वेज हो गई। अब यहाँ पे लिखना है दिया है, क्या दिया है आपको, डी दिया है यानी सार्वंतर। उसके बाद क्या दिया है दोस्तों, एस नाइन दिया है, कितना, सेवेंटी फाइव। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर चाहे एस नाइन दे रखा हो या कोई पद दे रखा हो उसका फॉर्मूला लगा देना है। अधिकतर question में यही करना है, ठीक है। जब प्रथम पद पूछ लिया जाए या प्रथम पद दिया हो, सार्वंतर दिया, सार्वंतर नहीं दिया हो, सार्वंतर पूछ लिया जाए तो वहाँ पे यही तरीका काम आता है। तो अब हम लिखेंगे, चूंकि जो एस एन होता है वो क्या होता है आपका n by two two a plus n minus one d होता है। तो इसीलिए एस नाइन बराबर क्या बन जाएगा, एन की जगह नाइन रख दो, ए का वैल्यू हमें पता नहीं है, नाइन माइनस वन कितना, एट हो गया, डी का वैल्यू हमें फाइव दे रखा है और ये वास्तव में कितना है, इक्वल टू सेवेंटी फाइव है। अब हम क्या काम करते हैं, यहाँ पे देखो इस कोष्टक के मल्टीप्लाई में जो नाइन बाई टू है इसको इस साइड लेके आ जाते हैं। तो इस साइड हमारे पास क्या बचेगा, टू ए प्लस ये चालीस। यहाँ पे होता है क्या है, जब हम साइड चेंज करते हैं तो जो नीचे डिवाइड में है वो ऊपर मल्टीप्लाई में आ जाता है और ऊपर जो मल्टीप्लाई में वो डिवाइड में आ जाता है। अब देखो थ्री से ये कितना, थ्री टाइम कैंसिल होता है, थ्री से ये टू टाइम और फाइव टाइम कैंसिल होता है, यानी पच्चीस मल्टीप्लाई दो कितना आ गया आपके पास, पचास आ गया। नीचे कितना है, तीन है। अब ये जो चालीस है इसको हम मैं इस साइड लेके आऊँगा तो होगा क्या, प्लस का है माइनस का हो जाएगा, यानी पचास बाई तीन माइनस चालीस आ गया। यहाँ पे नीचे एल सी एम लेंगे तो एल सी एम कितना आएगा आपका, तीन आएगा, ठीक है। एल सी एम कितना आएगा, तीन आएगा। देखो तीन का तीन में डिवाइड करते हैं कितना, एक बार एक का ऊपर पचास से गुना करते हैं, ठीक है। इसको ऐसे सोल्व किया जाता है। देखो एक का तीन में डिवाइड करते हैं तीन बार, तीन का चालीस से गुना के एक सौ बीस, यानी कितना आ गया, माइनस सत्तर बाई तीन आ गया। अब देखो ये किसके इक्वल टू है, टू ए के इक्वल टू है, तो ए के इक्वल टू क्या आएगा, टू को इस साइड भेजूंगा, मल्टीप्लाई में डिवाइड में आ जाएगा, टू से ये कितना कटता, कितनी बार कटता है दोस्तों, पैंतीस बार। ये आ गया दोस्तों आपके पास किसका वैल्यू, आपके ए का वैल्यू आ गया। अब मुझे क्या चाहिए, ए नाइन चाहिए, तो मैं लिखूंगा अब चूंकि ए एन बराबर A plus N minus one D होता है, तो इसीलिए ए नाइन बराबर क्या आएगा, ए प्लस एट डी आएगा। ए का वैल्यू अभी निकाला है पैंतीस बट्टे तीन और डी का वैल्यू कितना है पाँच। तो यहाँ से हम एल सी एम लेके सोल्व करेंगे तो ऐसा आ गया आपके पास, ठीक है। देखो ये कितना होगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे चालीस और यहाँ पे एल सी एम कितना आया हुआ तीन, तीन का तीन में डिवाइड किया एक बार, एक का ऊपर माइनस पैंतीस गुना किया माइनस पैंतीस आ गया, एक का तीन में डिवाइड किया तीन बार, तीन का ऊपर चालीस से मल्टीप्लाई किया, ये कितना है चालीस है, ठीक है, एक सौ बीस आ गया। इसको जब हम सोल्व करते हैं तो आपके पास कितना आता है दोस्तों, पिचासी बट्टे तीन आता है। तो लास्ट में लिखना है अंत है ए बराबर कितना आया, हमें क्या चाहिए था, देखो question में ए चाहिए था और ए नाइन चाहिए था, इसका वैल्यू है जो हमारे पास ये निकल कर आते हैं। ये हो गया दोस्तों हमारा इस question का सॉल्यूशन। तो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। अगले video में फिर मिलते हैं। Surendra khilery, KclAcademy.